हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे मल्टीप्लिकेशंस ऑफ पॉलिनोमियल। आपको अगर कोई भी डाउट होगा मल्टीप्लिकेशन से रिलेटेड तो आज आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और हम आपको बहुत ही इजी वे में बताएंगे जिससे आप सीख सकोगे कि कैसे हम लोग पॉलिनोमियल का मल्टीप्लिकेशंस करते हैं। तो वीडियो होने वाला है बेहद ही इंटरेस्टिंग, बने रहे वीडियो में लास्ट तक। चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप ये देख लीजिए एक मल्टीप्लिकेशंस का रूल। आप कभी भी किसी भी चीज़ों को मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको तीन चीज़ें देखने को मिलेगा। एक मिलता है साइन, या तो प्लस या तो माइनस, एक मिलता है उसमें डिजिट, ठीक है, कुछ भी डिजिट हो सकता है, और थर्ड में मिलता है वेरिएबल। तो जब भी आप मल्टीप्लिकेशन करें तो इन तीन चीज़ों का ध्यान रखें और तीनों का सेपरेटली मल्टीप्लाई करें। आप देखिए इसको एग्जाम्पल में, यहाँ पे ये दो क्वेश्चन है, मीन्स ये ये सिंगल क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन में आप देखिए, इस क्वेश्चन में ये पार्ट जो है वो है इसका साइन, ये है इसका डिजिट और ये है इसका वेरिएबल। सेकेंड में यहाँ पे है साइन, इसमें कुछ नहीं मीन्स प्लस है, डिजिट टू है और वेरिएबल एक्स वाई है। तो हम लोग मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, पहले साइन को साइन से करेंगे तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा, minus plus minus three into two six, और एक्स स्क्वायर इंटू एक्स, तो पावर क्या होता है वेरिएबल का ऐड होता है, तो पावर टू और पावर वन, एक्स का पावर कितना हो जाएगा थ्री, वाई का पावर यहाँ कुछ नहीं मीन्स वन, और यहाँ भी कुछ नहीं है तो वन, तो वन और वन कितना हो जाएगा वाई का पावर टू। तो ऐसे आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। एक और सिमिलर एग्जाम्पल है, ठीक है, इसको भी आप देखिए। यहाँ पे भी क्या है डिजिट फोर, इसके पहले साइन कुछ नहीं मीन्स प्लस है, वेरिएबल ये पूरा है, ठीक है, यहाँ पे साइन नेगेटिव है, डिजिट टू है और ये पूरा वेरिएबल है। यहाँ देखिए plus into minus minus four two jar eight, x का पावर वन, एक्स का power one, x square, y का पावर वन, वाई का पावर टू, मीन्स वाई का पावर टू और प्लस वन थ्री, जेड का पावर टू और यहाँ पे जेड कुछ नहीं, it means Z का पावर टू। तो ऐसे करके आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं ये थर्ड नंबर है, इसको देखिए, आपको इसको मल्टीप्लाई करना है इस ब्रैकेट के अंदर में। तो यहाँ देखिए, यहाँ भी क्या है, साइन है, डिजिट है और वेरिएबल है, ये सब में सब में है। तो इसको आप कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, इस पूरे टर्म को इसके साथ भी मल्टीप्लाई करना है, इसके साथ भी मल्टीप्लाई करना है और इसके साथ भी मल्टीप्लाई करना है। एक एक करके आपको करना है। Minus plus minus थ्री थ्री jar nine, x का पावर वन और x का power two, it means x का पावर थ्री, y का पावर वन और y का पावर वन, y का पावर टू, ये हो गया। अब इसको करते हैं, minus minus plus, three four jar twelve, यहाँ पे आपका पावर x का पावर वन है, यहाँ पे टू है, it means x का पावर थ्री, यहाँ y है, यहाँ पे y नहीं है, it means y, ये भी हो गया। अब इसको करते हैं, minus minus plus, three five jar fifteen, और x का पावर वन, x का power one, it means x का पावर टू, y का पावर वन, y का पावर टू, it means y का पावर थ्री। तो ऐसे करके आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये था आपका मोनोमियल और पॉलिनोमियल में इनटू करना। अब हम लोग देखते हैं एक जनरल केस। जनरल केस में आपको देखिए कैसे करना है। यहाँ पे आपको एक टर्म यहाँ से पिकअप करना है और इधर सारे में मल्टीप्लाई करना है। It means इस टर्म को लेना है तो कैसे मल्टीप्लाई करना है, इसके साथ भी, इस टर्म को लेना है तो इसके साथ भी, फिर इधर इरेज कर देते हैं, ठीक है। इसी टर्म को लेना है इसके साथ भी, फोर्थ के साथ भी, फिफ्थ के साथ भी, और ये इसके साथ भी। ये फर्स्ट हुआ। फर्स्ट डिजिट को आप जैसे मल्टीप्लाई किए सेम टू सेम आपको किसको करना है, सेकेंड डिजिट को। सेकेंड को लेना है इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ और ये इसके साथ। सेकेंड को ऐसे करना है, फिर थर्ड को भी ऐसे ही करना है, ठीक है, ऐसे टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स। तो सेम टू सेम ऐसे ही ये सारा सी में है, ठीक है, इसी को मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो जैसे आप ये सारा किए उसी टाइप से आप डी को भी कीजिएगा और ई को भी करना है, ठीक है। हम सारा का नोटेशन बना ही देते हैं, ठीक है। आप डी का भी देख लीजिए, इसके साथ थ्री, ये फोर, क्यू के साथ और ये आप आर के साथ, और सेम टू सेम आपको ई को भी करना। तो ऐसे करके आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अब इसका मल्टीप्लाई होगा कितना वो देखिए, यहाँ हम लिख देते हैं, ठीक है, देखते जाइएगा, बहुत ज़्यादा टर्म होगा, कितना होगा काउंट कर लीजिए, one two three four five, यहाँ पे फाइव है, और यहाँ पे one two three four five six है, तो यहाँ पे सिक्स टर्म है, मीन्स फाइव सिक्स जार कितना टर्म होने वाला है, थर्टी टर्म होने वाला है। कैसे होगा हम आपको थोड़ा सा बताते हैं, उसके बाद आप आगे कर लीजिएगा। A into x A x, A into y A y, A into z A z, ऐसे करके आपको क्या करना है, सारे को मल्टीप्लाई करना है। तो उसके बाद जो लाइक टर्म आएगा, जो सेम सेम टर्म होगा, उसको फिर बाद में आपको ऐड कर देना है। तो ये हो गया जनरल केस, आप इससे किसी भी मल्टीप्लिकेशंस को कर सकते हैं। तो इसी से रिलेटेड हम एक एग्जाम्पल लिए हैं, ठीक है, इसको हम आपको करके बताते हैं। इसको आप देखिए, सबसे फर्स्ट इस टर्म को लेंगे तो इसको सारे के साथ करेंगे, इसके साथ भी, इसके साथ भी और इसके साथ भी, ठीक है। तो देखिए इसको three into four twelve, x into x x square. अब इसके साथ minus plus minus three two jar six, x into x x square, ठीक है। अब थर्ड के साथ यहाँ देखिए, यहाँ कितना है थ्री इंटू टू सिक्स और x into z x z, ये फर्स्ट टर्म का फिनिश हो गया। अब हम लोग सेकेंड टर्म का प्लस है प्लस है तो टू फोर jar eight plus eight, y और x तो एक्स वाई। सेकेंड टर्म से plus minus minus two two jar four minus four, y into x x y, ये फोर है, ठीक है। थर्ड टर्म के साथ प्लस टू प्लस टू तो two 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 into two four y z, four y z. उसके बाद z को देखिए, इसको प्लस है प्लस है तो प्लस डिजिट यहाँ पे वन है तो one into four it means four और जेड एक्स तो एक्स जेड लिख लेते हैं। Plus minus minus one into two two और z into x x z, plus into plus plus digit नहीं है यहाँ पे टू है तो टू और z into z z square. तो ऐसे करके आप कर सकते हैं मल्टीप्लिकेशंस पॉलिनोमियल का। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर ले, इससे मेरा नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसको आप सबसे पहले देख पाओगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। Thank you for watching this video. Take care and bye bye.